अगर आप सुबह सोकर उठ रहे हैं अगर आपके स्मार्टफोन पर एक मैसेज आया है कि जिसमें अगर यह लिखा होगा कि आपके एकाउंट से 2000 रुपे कट गए हैं तो आपका रियक्शन कैसा होगा आप जानने की जरूर कोशी करोगे कि यह पैसे कटे नहीं अगर बैंक में भी जाती हो तो वहां से भी आपको कोई इंफर्मेशन नहीं मिलती है तो आप बिल्पुल बहुत तरह घबरा जाएंगा कैसे होता है तो मैं एक एक जांपल पर तोर पर आपको बता रहा हूं कि जैसे एक मचली आप देखोईगा आप जब मचली ऐसे जाते हैं मचली पकड़ने के लिए तो आप एक चारा डालते हैं क्या डालते हैं चारा इंट्रेस्टिंग चारा इसलिए डालते है कि मचली को जो अच्छा लगता है खाने में वही आप चारा उसको भी देते हैं क्योंकि मचली जाएगी उस चारे को खाने के लिए तो आप ऐसे मचली को पकड़ लोगे से मुशी परकार से हमारे साथ भी ऐसा होता है जो हैकर्स होते हैं वो हमारे साथ चारा फेकते हैं और चारा कैसे फेकते हैं मैं बता रहा हूँ जैसे कि आपके कई बार देखा होगा कि आपके सामने एसी जाते हैं लेकिन हमेशा आप इसी देखके इग्नोर करते हैं लेकिन आप उस पर ध्यान देना चाहिए आप कभी भी इमेल अपना चेक करते हैं तो इमेल चेक करने के बाद से आपको वहां से एक मेल सो होता है कि आप इतना रुपया जीत गए है यह इतना रुपया आप डॉलर जीत गए है आपको बैंक से इतना का मेल आया है आप किसी विव साइट पर जाते हैं थर्द पर्टी विव साइट पर आपको वहाँ से भी मिलता है कि आप इसे डाउनलोड किजिए आपके एकाउंट में इतने रु में मैं बता चुका हूँ कि किसी भी unknown website पर आपको क्लिक नहीं करना चाहिए for example पर मैं बता रहा हूँ कि देखिए जो भी आप condition में हो उसे में ठीक रहे कि कई ब्यार का ऐसा होता है कि आप देखिए कोई modify application आप इस्टॉल कर लेते हैं आप जानते होगा कि गूगल प्ले इस्टॉर पर जीतने भी अप्लिकेशन आपके ख्याल से सिक्यूर होगा सेफ होगा लेकिन दरसल मेरे भाईया ऐसा बात नहीं है गूगल पर भी बहुत सारे ऐसे अप्लिकेशन से जो केवाल उनका पर्सा से है कि आपका डाटा वह अपने पास रियोस्टॉर करेंगे अब दाटा रियोस्टॉर कैसे करेंगे आप मान के चलिए अभी एक होट इस्टार आए तो आइडिया का सीम अगर रिउच करते हैं त इस्टार ने के बाद आप उसे क्या देते हो सारे पर्मिशन का एलाओ जैसे कॉंटेक्ट, SMS, मीडिया, केमरा यह सारे जिपने भी फर्मिशन मैं एक बात बता दू कोई सावी ऐसे अप्लिकेशन देखिए इस्टार करने से पहले आप देखिए उस पर्मिशन का क्या है उस चला जाता है, हाकर्स के पास हाकर्स चाहे तो अपने घर बैठे आपका फोन एक्सिस कर सकता है यानि कि कॉंट्रॉल कर सकता है तो भाया मैं इस वीडियो में एही बताने वाला हूँ कि देखिए इससे मैं बता रहो इसका साइड इफेक्त क्या है अब भाय बताओगा कि इ लेकी या कि आप कोई साभी सब्सक्राइब अम्मड़िफाई एप्लिकेशन ना यूज करें जैसे कि किसी ठर्ट प्लिकेशन पर जाकर अप्लिकेशन इंस्ट ला करें या कुछ पैसे बचाने के लिए उस अप्लिकेशन को किसी भी बेव साइट से आप डाउनलोड ना करें आप पप या बहुत सारे ऐसे बेव साइट जो आपके नजर में सामने आ जाएंगे जो आये दावा करती हैं कि मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं होगा मैं एक इजांपल पर तर पर बता रहा हूँ आप इसे जरूर ट्राइ किजएगा आप लिखिए हाउ टी फेसबूक आईडी हैक इतना लिखने के बाद आपके फेव गूगल पर लिखिए गूगल पर बहुत सारे धेरे साथ बहुत साथ भरतारे पर चले आएंगे आपके सामने कि मेरे अंदर इस पूर्फाइल का यूरल कोड डालो और मैं यहां से आपके किसी भी बंदे का मैं एकाउंट हैक कर दूंगा लेकिन इतना सरल बात भी नहीं है इंटरनेट का जमाना यहां कुछ भी हो सकता है मैं यह बता रहा हूं अब उसके लिए मैं सिक्योर करने के लिए आपको सेफ सलाथ देने के लिए मैं एक करा हूं कि जब आप कोई सा भी अप्लिकेशन बढ़ने के बास चला जाएगा एक अप्लिकेशन अपने एक हैकर एक अप्लिकेशन के मादियोत से क्या कुछ नहीं कर सकता है बहुत सारे से डाटा लिक कर सकता है मैं इस वीडियो मता रहा हूं तो देखिए मुझे उमीद है कि यह वीडियो आपको लिए बिल्कुल अपने लोगी के साथ अप्लिकेशन एक अप्लिकेशन के लिए